हम्म।
और वैसे भी अब तो ब्रोकर्स वोकर्स धीमे धीमे लिमिट देना कम कर ही देंगे।
हाँ।
वो बैंक गारंटी वाला जो नियम आया है SEBI का कि अब बैंक गारंटी पर क्लाइंट्स के पैसों पर बैंक गारंटी brokers नहीं ले पाएंगे।
क्लाइंट के पैसे बैंक गारंटी नहीं ले सकते। हाँ।
तो नेचुरली brokers को ज़्यादा कैपिटल रखनी पड़ेगी, मार्जिन वगैरह उनके लिए थोड़े से कॉस्ट ऑफ फंड्स बढ़ेंगी। सो धीरे धीरे
बेसिकली ये सारे मेजर्स अगर आप देखें पिछले दो साल के, तो अब क्लाइंट फंड का ब्रोकर कुछ भी नहीं कर सकता, वो क्लाइंट के ही हाथ में पूरा, वो कुछ नहीं है।
हाँ करें, हाँ हाँ क्लाइंट के पैसे हाँ, और इस इस पूरी जो बदलाव में क्लाइंट्स को भी एक चीज़ समझनी होगी कि पहले जिस तरह से वो लीवरेज मांगते थे ब्रोकर से, हमारे मार्जिन पे इतना टाइम दे दो, उतना टाइम दे दो, इंट्राडे ये दे दो, वो दे दो, अब ग्रेजुअली वो सारी चीज़ें खत्म हो जाएगी।
जी। हम्म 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 खत्म हो जाएगी।
बेसिकली क्या है, स्टॉक मार्केट एक अब धीरे धीरे वैसी प्लेस बनता जा रहा है जहाँ पर आपके पास जितने पैसे हैं और पैसे हैं तो ही ट्रेड करें।
तो ही करेंगे।
अब उसके फ़ायदे ये हैं कि कभी भी बाजार में माहौल ख़राब हो, तेज़ गिरावट के डर से आप बच जाते हैं, पैनिक नहीं होता, क्योंकि पैनिक तभी होता है जब आपकी पोजीशन लीवरेज हो।
हम्म जी बिल्कुल। Yes sir,
अगर आपने उधार लेकर नहीं किया तो आप पैनिक नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि मेरे मैंने उतना ही खरीदा है जितने मेरे पास पैसे हैं, तो आप मंदी में पैनिक नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन उसका नुकसान ये है कि आपके मार्केट की लिक्विडिटी कम हो जाती है।
जी।
अल्टीमेटली देखिए, स्पेकुलेटर्स ही आकर मार्केट को लिक्विडिटी देते हैं, तो वो आपका मार्केट का वॉल्यूम भी कम होता है, लिक्विडि लिक्विडिटी भी कम होती है, और खरीदने और बेचने की कॉस्ट वो बढ़ जाती है, इम्पैक्ट कॉस्ट जिसको कहते हैं।
हम्म करेक्ट सर। हम्म वो बढ़ जाता जी।
सो हर चीज़ के फायदे नुकसान दोनों हैं।
हम्म
अब आपको ये डिसाइड करना है कि किस लेवल तक की सेफ्टी चाहिए और किस लेवल तक की लिक्विडिटी चाहिए, ये इन दोनों के बीच का ट्रेड ऑफ है।
राइट सर। हम्म
सो SEBI अभी इस, इस, इस चीज़ को लेकर बहुत क्लियर है कि भले ही लिक्विड लिक्विडिटी कम हो, थोड़ी बहुत वॉल्यूम्स कम हो, इम्पैक्ट कॉस्ट बढ़ जाए, प्राइस डिस्कवरी थोड़ी बहुत आगे पीछे भी हो, लेकिन वो ये बिल्कुल भी नहीं चाहती कि कोई भी ब्रोकर उड़े और वो ब्रोकर उड़ने की वजह से क्लाइंट्स का नुकसान हो।
एब्सोल्युटली वो प्रोटेक्शन मिल गई है
वैसा है, वो, वो, वो उसी तरफ बढ़ रहे हैं।
उसी तरफ बढ़ रहे हैं।
अब नहीं तो क्या होता है, ब्रोकर हजारों हैं, उड़ते दो हैं, लेकिन बदनाम पूरी कम्युनिटी होती है, सारे ब्रोकर।
हम्म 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 नाम तो सबका खराब होता है। यस हम्म
फिर रेगुलेटर्स पे भी लोग सवाल उठाते हैं आप क्या कर रहे थे, तो फिर आप क्या करते हो, ये लो आप यही कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म
जब जब लिमिट आपकी टाइट होती है तब आपको तो अरे काम करने के लिए लीवरेजिंग नहीं मिल रही है, लेकिन अगर आपको दोनों चीज़ चाहिए, ये भी हो ये भी हो, तो वो दोनों हो नहीं सकती।
हम्म हम्म वैसा नहीं होता।
तो इन दोनों में से आपको एक डिसाइड करना है।
करेक्ट।
कई बार ब्रोकर ये कहते हैं कि भाई हमें डिसाइड कर लेने दो कि हमें किस तरह का करना कराना, बिजनेस हम जानते हैं, लेकिन एंड ऑफ डे रेगुलेटर को जो ठीक लगता है, अगर उनको लगता है कि सिस्टम स्ट्रांग चाहिए, कोई ब्रोकर उड़े ना, कोई ब्रोकर क्लाइंट्स के पैसे का मिसयूज ना करे और वो उनका स्टैंड है, तो ये चीज़ है।
ये चाहिए।